हालो फ्रेंड विल्कम बैक टू माई योटूब चैनल फ्रेंड आज हम बेबी के लिए कूरती बनाना बताएंगे कटिंग एन स्टिचिंग इस्टिप बाइस तीन से चार साल की बच्ची के लिए यह हमारा सूट का बच्चा वुआ फैबरीक है उसी से हम कूरती बनाएंगे यह फैबरीक हमारा टू फोल्ड है इसके बाद हम फैबरीक को रॉंग साइड करेंगे राइट साइड अंदर की साइड है इसके बाद हम फोल्ड कर देंगे फैबरीक हमारा फोर फोल्ड हो गया है कूरती के दोनों पल्ले एक साथ हमारे कटेंगे लंबाई है चौबिस इंच चौड़ाई है साड़े आठ इंच सोल्डर का निसान हम साड़े चार इंच पर लगाएंगे जितना हम सोल्डर लेंगे उतना ही आर मोल लेंगे आर मोल का निसान भी हम साड़े चार इंच पर लगाएंगे सीधी लाइन खीचेंगे नीची की साइड हम इंची टेप को रखेंगे चार इंची पर कमर का निसान लगाएंगे आठ इंची पर हिप का निसान लगाएंगे इसके बाद हम सीधी लाइन खीचेंगे इसके बाद हम चेश्ट का निसान लगाएंगे जितनी हमारी चेस्ट है उसे चार से डिवाइट करेंगे चेस्ट का निसान हम आठ हिंच पर लगाएंगे ऐसे हम कमर का निसान लगाएंगे कमर का निसान हम साथ हिंच पर लगाएंगे हिप का निसान हम आठ हिंच पर लगाएंगे सभी निसान को हम आपस में मिलाएंगे दामन के निसान भी माठ हिंच पर लगाएंगे और सीधी लाइन खीच देंगे आर मूल की गुलाई कर देंगे निक की चोड़ाई हम दो इंच लेंगे निक की लंबाई हम साड़े तीन इंच लेंगे एक बॉक्स तयार करेंगे निक की गुलाई कर देंगे जैसे हमने निसान लगाए है वैसे हम इसकी कटिंग कर देंगे फ्रेंड हमारे कुर्ती की कटिंग हो गई है अब हम पल्ला लग करेंगे कंधी पर से हिप के पास सेंटर में हम कट लगाएंगे कुर्ती को ओपिन करेंगे यह देखिए हमारी कुर्ती कट गई है दोनों पल्ले हमारे दोनों को सेट करके हम फोल्ड करके साइड में रख देंगे हमने गला पट्टी कट कर ली है साइड से फोल्ड करके हम स्टीज कर देंगे ऐसे दूसरे वाले गला पट्टी को भी साइड से फोल्ड करके हम स्टीज कर देंगे फ्रेंड हमारे स्टीज हो चुकी है कुर्ती लेंगे ने पट्टी को सेट करके रखेंगे right side दोनों की अंदर की side है और stitch करेंगे ऐसे दूसरी वाले कुर्ती का पल्ला लेंगे निक पर निक पट्टी को अच्छे से sit करके रखेंगे और stitch करेंगे एक बराबर में stitch करेंगे पूरा वीडियो में किलिए देख लीजिए जैसे stitch करने वैसे stitch करना है front हमारी stitch हो चुकी है इसमें अब हम छोटे छोटे cut लगाएंगे cut लगाने से बहुत अच्छी finishing आती है पलटने के बाद पट्टी को एक बार ऐसे fold करके पीछे side हम turn कर देंगे और ऐसे हम stitch करेंगे इसी के उपर ऐसे कुर्ती के दूसरे वाले पल्ले में nick बनाएंगे हम हमारा इस वाले पल्ले में nick बनके तैआर हो गया है यह देखिए friend दूसरे वाले में भी बनके nick तैआर हो गया है उसी के उपर अच्छी से हम sit करके रखेंगे कंदी पर हम stitch करेंगे friend हमारी कंधी पर stitch हो चुकी है कुर्थी को ऐसे open करेंगे और यह भी पट्टी लेंगे आर्मोल पर रखेंगे पूरे आर्मोल पर ऐसे round में रखते हुए जाएंगे इस्टरा पट्टी को cut करके निकाल देंगे और stitch करेंगे ऐसे दूसरी साइड भी और ये भी पत्टी को पूरे आर्मॉल पर सेट करके रखेंगे राइड साइड दोनों की अंदर की साइड है और स्टीज कर देंगे फ्रेंड हमारी स्टीज हो चुकी है इसमें हम कट लगाएंगे अगर अभी तक आपने मारे चैनल को सब्सक्राइब ने किये सब्सक्राइब करिए बिल आइकन को प्रिस कीजिए आल काप्सन स्लेक्ट कीजिए ताकि हमारे आने वाले निश्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक से सब्सक्राइब करिए फ्रेंड और यह भी पट्टी को एक बार फोल्ड करेंगे फिर से फोल्ड करके हम पीछे साइड टर्न कर देंगे और स्टीच करेंगे पूरे में फ्रेंड हमारी स्टीच हो चुकी है अब कुर्ती को अच्छे से हम सेट करेंगे फ्रेंड हमने कुर्ती को सेट कर लिया और फिटिंग वाली स्टीच करेंगे हमारी फिटिंग वाली स्टीच हो चुकी है इसके बाद इसमें हम चॉक बनाएंगे एक बार फोल्ड करेंगे फिर इसे फोल्ड करके इस पर हमें स्टीज कर देंगे इस साइड भी एक बार फोल्ड करेंगे फिर से फोल्ड करके स्टीज कर देंगे ऐसे हम तीनों साइड फोल्ड करके स्टीज कर देंगे फ्रेंड हमारी चौक बन के तयार हो गई है इसके बाद हम कुर्ती को सीधा करेंगे बहुत ही प्यारी कुर्ती हमारी बन के तयार हो गई सूट के बच्चों के एक कपड़े से अपने बच्चों के लिए जरूर ट्राइ कीजिए वीडियो अथा लगे तो लाइक से सब्सक्राइब करिए फ्रेंड यह देखिए थैंक यू फ्रेंड मिलते हैं ने इस्ट वीडियो में बाई बाई हर हर महादेव